अगर आप भी Narzo 10 और 10 ए डिवाइस यूज करते हैं तो आज के इस वीडियो के थ्रू जो नवंबर का अपडेट रिलीज़ किया गया है Realme की तरफ से Narzo 10 और 10 ए के लिए, तो आज की इस वीडियो के थ्रू मैं फुल रिव्यू, फुल फीचर्स जो है इस वीडियो के थ्रू एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, जिससे कि फ्यूचर में आने वाली लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रोवाइड हो जाए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram चैनल का लिंक है, तो Telegram भी आप जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे फाइनली Narzo 10 और 10A में जो नवंबर वाला अपडेट है वो यहाँ पे रिलीज़ होना स्टार्ट हो गया है। ऑलमोस्ट कई सारे नए फीचर्स मिले हैं देखने को। सबसे पहले Narzo 10 की बात करें तो यहाँ पे ए पॉइंट थर्टी फाइव का अपडेट जो है रोल आउट किया गया है और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें जो है अक्टूबर 2020 का जो है सिक्योरिटी पैन देखने को मिल जाता है। ऑटो स्क्रॉलिंग स्क्रीनशॉट फीचर जो है ऐड किया गया है। साथ में आप देख सकते हैं physical button screenshot in screenshot setting को जो है ऐड किया गया है। सुपर पावर सेविंग मोड जो है सेटिंग में ऐड किया गया है। डिस्प्ले की कीबोर्ड को भी लेकर यहाँ पे ऐप ड्रॉर के लिए यहाँ पे ऐड किया गया है। आइकन पुल जेस्चर भी जो इसमें ऐड किया गया है। साथ में आप देख सकते हैं sunset to sunrise ice comfort के लिए यहाँ शेड्यूलमेंट टाइम यहाँ पे रिलीज़ किया गया है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बॉटम ऑफ बैटरी सेटिंग को भी ऐड किया गया है। बॉटम ऑफ सिक्योरिटी सेटिंग को भी जो ऐड किया गया है। एल्बम की बात करें तो एल्बम में यहाँ पे आप देख सकते हैं सोलो ऐप के लिए वीडियो एडिटिंग जो है यहाँ पे ऐड किया गया है। और यहाँ पे जो प्रॉब्लम थी फिकर को लेकर यहाँ पे उसको फिक्स किया गया है। सिस्टम की बात करें तो सिस्टम में जो भी यहाँ पे प्रॉब्लम थी उसको भी जो है फिक्स किया गया है। और यहाँ पे आपको Narzo 10A में भी सेम यहाँ पे फीचर मिलता है, बट दोनों में वर्जन जो है अलग अलग है। इसमें ए पॉइंट फोर्टी नाइन का वर्जन जो है रिलीज़ किया गया है, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे दोनों में फीचर्स सेम है, वर्जन अलग अलग है। तो चलिए मैं यहाँ पे जो एक्सप्लेन है फीचर्स को वो कर देता हूँ इस वीडियो के थ्रू। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे काफ़ी अच्छा फीचर जो है ऐड किया गया है, जो कि स्क्रीनशॉट को लेकर इसमें ऐड किया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे, यहाँ पे आपको बता दूँ कि यहाँ पे ऑटो स्क्रॉलिंग स्क्रीनशॉट को जो है ऐड कर दिया गया। मान लीजिए आपको ये पूरा जो यहाँ पे स्क्रीनशॉट अगर यहाँ से एरोप्लेन मोड से लेकर और यहाँ तक Realme लैब तक आपको फोटो क्लिक करना है, तो यहाँ पे आपको जैसे आप स्क्रीनशॉट लेते थे तो वहाँ पे आपको पहले मैनुअली जो है स्क्रॉल करके जो है लॉन्ग पेज का लेना पड़ता था। बट यहाँ पे ऑटो स्क्रॉल जब मिल गया है आपको तो आप एक स्क्रॉलिंग से मतलब एक क्लिक से सारे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे हमने इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे पिक्चर पे जो क्लिक करना है, यहाँ पे मिलता है स्क्रॉल का एक ऑप्शन, सिंपली आपको स्क्रॉल कर लेना है। जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है आपका स्क्रीनशॉट यहाँ पे क्लिक होना स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे ये ऑटो स्क्रॉलिंग स्क्रीनशॉट का फीचर काफ़ी अच्छा फीचर है, जिसके थ्रू जो है आप सारे यहाँ पे स्क्रीनशॉट को एक बार में जो है क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से ये यहाँ पे पूरा स्क्रीनशॉट जो है क्लिक हो चुका है, ठीक है फ्रेंड्स। तो काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि इसमें ऐड किया गया है। एंड फ्रेंड्स चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पे बैटरी को भी लेकर काफ़ी अच्छा फीचर जो है ऐड किया गया है। आपको पता है Realme C3 में जो है यहाँ पे बैटरी का ड्रेनिंग प्रॉब्लम हमको ज़्यादा देखने को मिलता है, तो इसके लिए यहाँ पे बैटरी में एक नया फीचर ऐड किया गया है, जो कि यहाँ पे सुपर पावर, पावर सेविंग मोड है। आप जैसे इसको इनेबल करेंगे तो आपका डिवाइस यहाँ से सुपर पावर यहाँ पे सेविंग मोड में जो है यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं, खाली आप यहाँ पे जो आपका यहाँ पे जो जो चीज़ आप यहाँ पे ऐड करेंगे वही यहाँ पे फंक्शन रन करेंगे। अदरवाइज यहाँ पे देख सकते हैं आप, आपका यहाँ पे काफ़ी अच्छे से जो है यहाँ पे जो यहाँ पे power saving super power saving mode है वो यहाँ पे इनेबल हो चुका है, ठीक है। आपको यहाँ से एग्जिट लेना है, ऊपर वाला एग्जिट बटन पे क्लिक कर देना है, यहाँ पे सिंपली इस बटन पे जो है क्लिक कर देना है। जैसे आप इतना वर्क करेंगे तो आपका डिवाइस जो है यहाँ पे सुपर पावर सेविंग मोड से जो है यहाँ पे जो है आउट हो जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से जो है यहाँ पे सुपर पावर सेविंग मोड भी आपको देखने को मिल गया है। एंड फ्रेंड्स बात करें नेक्स्ट फीचर के बारे में तो नेक्स्ट फीचर आपको यहाँ पे simply home screen and lock screen magazine में आपको चले जाना है। जैसे आप इस पे जाएंगे तो यहाँ पे मिल जाता है आपको आइकन पुल जेस्चर का एक ऑप्शन, सिंपली आपको, आपको इस पे इनेबल कर देना है। जैसे आप इसको इनेबल करेंगे तो आप वन हैंडली किसी भी फीचर को ईजी वे में जो है यहाँ पे किसी भी यहाँ पे ऑप्शन को जो इनेबल कर सकते हैं। अब आपको सिंपली यहाँ पे स्वैप करना है। अब आपको स्वैप करने के बाद आपको जो भी फीचर यहाँ पे इनेबल करना है या एक्टिवेट करना है उसको आपको सिंपली ओपन कर लेना है। आप जैसे ही करा तो यहाँ से आप किसी भी फीचर को जो है इस तरीके से जो है ओपन कर सकते हैं। तो ये वन हैंडली आप जो है इसमें कर सकते हैं। आइकन पुल जेस्चर भी जो है देखने को मिल गया है। बात करें हम नेक्स्ट फीचर के बारे में तो आपको सिंपल यहाँ पे जो नोटिफिकेशन पैनल है इसको नीचे कर लेना है और यहाँ पे मिलता है आपको आई कंफर्ट का एक ऑप्शन, सिंपली इस पर टैप कर देना है, ठीक है। जैसे आप लॉन्ग प्रेस रखेंगे तो यहाँ पे आपको मिल जाता है शेड्यूल टाइम का एक ऑप्शन, ये देख सकते हैं। अब आप अपने अकॉर्डिंगली जो है यहाँ पे शेड्यूल टाइम को सेट कर सकते हैं, जितने से समय में आपको जितना लगाना है। मतलब ऑटोमेटिक यहाँ पे जो जैसे ही आपको मान लीजिए आपने शाम के आठ बजे से यहाँ पे लगाया हुआ है, ठीक है, तो यहाँ पे जब मॉर्निंग आठ बजे तक अगर आप लगाएंगे तो ऑटोमेटिक जो है आपका डिवाइस, और जैसे यहाँ पे आठ बजेंगे तो आपका डिवाइस ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे कन्वर्ट हो जाएगा सीधा आई कंफर्ट पे, ठीक है। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि ऐड कर दिया गया है, तो इसको भी आप यूज कर सकते हैं अपने डिवाइस में। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये कुछ फीचर्स हैं जो कि यहाँ पे ऐड किए गए हैं। साथ में यहाँ पे जो यहाँ पे बग्स हैं उनको भी फिक्स किया गया है, सिस्टम की स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है। और बैटरी ड्रेन की बात करें तो बैटरी ड्रेन के लिए काफ़ी अच्छा फीचर जो यहाँ पे ऐड कर दिया गया है जो कि सुपर पावर सेविंग मोड है। आप अपनी बैटरी को आप पहले के कंपेरिजन में और भी काफ़ी अच्छे से जो है सेव कर पाएंगे। और यहाँ पे जो एल्बम है, मतलब आप जो अपने डिवाइस में फ़ोटोज़ को खोलते हैं तो वहाँ पे जो एल्बम था उसमें जो प्रॉब्लम आती थी, इशू है, उसको भी यहाँ पे फिक्स किया गया है। तो यहाँ पे ऑलमोस्ट ये कुछ फीचर्स हैं जो कि आपको यहाँ पे लेटेस्ट अपडेट डेट आया है उस अपडेट में जो है देखने को मिल जाता है अपने डिवाइस में। तो I hope, उम्मीद करता हूँ आपको ये जो फुल रिव्यू की वीडियो थी वो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। फ्रेंड्स मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। So friends thank you so much.